यूपी के रामपूर शाहबाद में सुलह देव भार्तिय समाज पार्टी के जिलाद ध्यक्ष ने एक डियेम दुर्गा शकर गुफता को ग्यापन सौंप करने बस्ती में एडियेम के आवाज के पीछे नालो को नहीं हो रही सफाई जिसकी बड़ी वज़से कल तेलियां वा खाली पड़ी जमीनों पर नालो के उपर सिलिप डाल कर अवैद रूप से मकान और दुकाने बना कर अवैद कबजा कर रखा है जिसके कारण पानी निकासी बंद हो गई है उक्त के संबन्ध में अनेको बार अधिशाशी अधिकारी नगर पंचायद शहबाद में शिकायत भी की गई है परंतु कोई सुनवाई नहीं हुई और ना ही उक्त नालों पर अतिक्रमन हटाने का कोई कारेवाई अमल में आई गई तथा पानी का निकास ना होने के कारण नालों का गंदा पानी ओफलो होने के कारण गंदा तथा बारिश का पानी घरों में भर जाता है तब यहां रह रहे हैं लोगों के सामने भारी संकट खड़ा हो जाता है तब बिमारी फैलने का खत्रा रहता है ग्यापन में अवैद कबसे हटाने की मांग की गई है ग्यापन देने वालों ने सुलेह देव भारतिय समाज पार्टी के जिला द्यक्ष जादेव मलिक तथा युवा जिला द्यक्ष पाहीम खान आदी शामिल रहे अलवे अच्याए ने अच्छाए करम्चारी आया नइक है कोई करमचारी निया एक है यह हम इसकाय्त के बाद भी निया था कोई तक क्या मामला है यह मामला यह है कि जो नई बजब बरफ पाने के बराबर से जाड़ो वाली पुलिया को गोते हुए और इस्टेट बेंक के पीछे तक जो नाला गाया है उस नाले पर आज तक सालों से कोई सफाई नहीं हो पाई है जिसकी वेह से थोड़ी सी भी वारिश में पानी भर जाता ह है निकलने वाले को भी परेशानी होती है और घर में पानी भनने की वेसे बीमारीय कुछ जादे बढ़ गए है उतर जाकर आप देखो जाकर जाकर ग्राच कराओ सालों से कोई सफाई नहीं है नाले की और अबहद निरमार लोगों ने बना रखे हैं नाले पाड़ रखे है इससे पहले आपने कभी कहीं शिकाद करें इससे पहले कोई शिकाद नहीं करी इससे पहले हमारे पास कोई पद नहीं था हमें जिलाद्याच का पद और शवाब मिया को किस पार्टी किस पार्टी से भारतिये सुहल दे भारतिये समाज पार्टी का की तरफ साब ने जिया प लोग video?